हाँ जी। <clears throat> Good evening. Multiple choice questions sir live में मज़ा आ रहा था हाँ, लेकिन लाइव में जो क्वेश्चंस थे, अब देखो मेरी बात समझने की कोशिश करना। अ, बहुत सारा कंफ्यूजन था कि सर इंडिविजुअल बेसिस पर MCQs आएगी या Case Scenario बेसिस पर, और सवाल का आंसर हमें मिला कहाँ से? एमटीपी से। तो एमटीपी ने, एमटीपी में एक्चुअली में क्या है, Case Scenario बेसिस ही क्वेश्चन दिए हैं। इट मीन्स ये बात तो पक्का हो गया कि सिंगल क्वेश्चन नहीं आएगा MCQs का, एक क्वेश्चन देगा, एक केस देगा और उसमें, अ, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन देगा, ठीक है। इट मीन्स, और दूसरी बात और समझ में आई एमटीपी से कि यार जो MCQs है वो आउट ऑफ सिलेबस नहीं आने वाले हैं, जो भी है वो सब आपके बुक का ही कोई क्वेश्चन उठा कर देगा और आपको क्वेश्चंस दे देगा उस हिसाब से, ठीक है सर। अ, डिस्क्रिप्शन में जाओगे देखोगे मैंने एक पीडीएफ दे रखा है, उस पीडीएफ में मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है, एक भी क्वेश्चन इधर उधर का नहीं है। सारे क्वेश्चन, सारे क्वेश्चंस कहाँ से हैं? सारे क्वेश्चंस ICAI के। अब उसमें कुछ सिंगल सिंगल क्वेश्चंस भी हैं इंडिविजुअल बेसिस पे और केस, Case Scenario बेसिस पे भी है। मैं सिंगल सिंगल क्वेश्चन नहीं करवाऊँगा, हालाँकि वो है ICAI के, स्टूडेंट लॉगिन करके मैंने वहाँ से क्वेश्चंस उठा रखा है, पर मुझे नहीं लगता कि उसमें हम टाइम खराब करें। तो टोटल मिलाकर मैं आपको Case Scenario बेसिस पे क्वेश्चंस करवा रहा हूँ। हालाँकि, अ, सच्चाई यह है कि आपको वीडियो की ज़रूरत नहीं। जो डिस्क्रिप्शन में मैंने आपको पीडीएफ दे रखा है उसमें मैंने टिक भी कर रखा है। इट मीन्स अगर आप अपना समय बर्बाद ना करना चाहो तो इस वीडियो को ना देखें, ज़रूरत नहीं है, टाइम भी नहीं है यार। यकीन मानना जब आप क्वेश्चन बनाओगे तो शायद ही एक आध क्वेश्चन होगा जो आपसे नहीं बनेगा, मेरे ख्याल से सारे क्वेश्चंस आपसे बन जाएँगे, ठीक है। तो टोटल हम, अ, केस स्टडी बेस्ड तेरह क्वेश्चंस करने वाले, थर्टीन। और ये क्वेश्चंस कहाँ से लिए गए सर? कुछ क्वेश्चंस आरटीपी के हैं, मतलब सारे क्वेश्चन जो भी आरटीपी में डले थे, और दो एमटीपी है वहाँ के क्वेश्चंस है, और स्टूडेंट लॉगिन में जो MCQs डाल रखा उसमें केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन करीब करीब पाँच क्वेश्चन है, वो पाँचों क्वेश्चन मैंने उठा लिया। इट मीन्स ये जो तेरह Case Scenario वाला मैंने आपको दे रखा है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, ये भी ICAI के है। मैं फिर से बोल रहा हूँ, मैं बाहर का कुछ नहीं करवा रहा हूँ, सब के सब ICAI का है। और आप भी टाइम पास मत कीजिए, बाहर के MCQs मत कीजिए, जो है जो पीडीएफ में दे रखा उतना कर लीजिए, बाहर के क्वेश्चन। और सच्चाई यह है कि आप अपना सिलेबस कीजिए, बात खत्म। ओके सर।
तो वीडियो की अगर जरूरत पड़े तो देखो, नहीं तो आप छोड़ सकते हो, आप पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिए और उसी को एक बार गो थ्रू कर लीजिए। आ, आ, आपको जो आंसर दे रखा है वो मैंने टिक कर दिया है, तो मैं हेल्पलेस हूँ इसमें। बच्चों का कहना सर अलग से देना चाहिए, तो चलो मैं आपको दोनों टाइप का पीडीएफ दे देता हूँ। एक ऐसा पीडीएफ दे रहा हूँ, दो टाइप के पीडीएफ मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ। एक पीडीएफ ऐसा है जिसमें टिक है और एक पीडीएफ ऐसा है जिसमें टिक नहीं है। तो भाई साहब आप लोग एक काम करो, जिसमें टिक नहीं है वो वाला कर लो पहले, कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, बाकी आंसर आपके पास में। खैर मैं तो करवा ही रहा हूँ। चलो जी, पहला क्वेश्चन उठा रहे केस नंबर वन। इसमें दो तीन क्वेश्चन हो गए। सर ये क्वेश्चन कहाँ से लिया गया? स्टूडेंट लॉगिन से, इंस्टीट्यूट ने जो डाल रखा है वहां से उठाया है इस क्वेश्चन। सर इसके पहले के जितने भी क्वेश्चन दिख रहा है जो सिंगल सिंगल है, आप चाहो तो करिए, चाहो तो छोड़ दीजिए, हालांकि एक बार गो थ्रू कर लोगे तो कोई बुरा नहीं है, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो बोल रहा है सर एक्स और वाई दो दोस्त है, X earn profit from trading financial derivative, X is also considering speculative on Gamma corporation, और अभी शेयर का प्राइस कितना चल रहा है 700, ठीक है। और वो ऑप्शन में पोजीशन लेना चाहता है गामा कॉर्पोरेशन का, उसने परचेस किया वन कॉन्ट्रैक्ट। सिंपल सी बात है, उन्होंने कॉल ऑप्शन खरीदा है 750 में, मतलब सर 750 से ऊपर जाएगा तो ऑप्शन एक्सरसाइज होगा। तो प्रीमियम कितना गया सर? तो प्रीमियम के विषय में बताया है थर्टी फाइव रुपये प्रीमियम गया, थर्टी फाइव। इसके अलावा इन्होंने पुट ऑप्शन भी खरीदा, एक्सरसाइज प्राइस है 600, मतलब सर 600 से नीचे जाएगा तो ऑप्शन एक्सरसाइज हो जाएगा। इस पर प्रीमियम कितना गया है और इस पे प्रीमियम गया है 25, तो 35 प्लस 25 टोटल मिलाकर साठ रुपए प्रीमियम का गया। कॉल ऑप्शन कब एक्सरसाइज होगा? जब साढ़े सात सौ से ऊपर जाएगा। पुट कब एक्सरसाइज होगा? जब 600 से नीचे जाएगा, ठीक है। After some time trading in option market and understanding the nitty gritties of same, ठीक है, X being CEO and organization advise his team to implement the concept of financial option in the capital vesting decision real option. थोड़ी सी कहानी उन्होंने रियल ऑप्शन का भी डाल दिया है, ठीक है। रियल ऑप्शन कहाँ यूज होता है? कैपिटल वेस्टिंग डिसीजन में। हम सोचते एक साल तक, याद करो एक साल तक प्रोजेक्ट चलाए, याद करो रियल ऑप्शन। अब ये सर आगे आगे वैसे तो एनपीवी नेगेटिव है, पर फिर आगे सोचते कि यार हम इसको आगे बढ़ाए या वहीं बंद कर दे, शट डाउन, अबंडनमेंट, ये शब्द सुना होगा। कॉल ऑप्शन हम एक्सेप्ट कर ले, कॉल ऑप्शन, ऐसा कुछ मैंने करवाया हूँ। खैर अब इतना मैं तो यहाँ कॉन्सेप्ट नहीं करवा सकता, आगे बढ़ो। पहला पहले नॉर्मल ऑप्शन की बात कर रहा हूँ, रियल ऑप्शन की बात। बोल रहा है कि मान लो कि कॉन्ट्रैक्ट साइज 100 शेयर्स है, ठीक है, और दो महीने बाद शेयर का प्राइस 550 हो जाए, साहब 600 से कम हुआ, 550 हुआ, तो 50 रुपए का gross pay off minus premium कितना गया सर? प्रीमियम गया 60 रुपए, मतलब सर लॉस हो गया। यस, लॉस कितने का हो गया? 10 का इंटू 100, तो सर 1000 रुपए लॉस है, आंसर आएगा 1। अगर जरूरत पड़े तो वीडियो देखो, नहीं तो जरूरत नहीं। सर ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन बुक का ही आप भी जानते हो। सर ब्रेक इवन किस पे आएगा? इंपॉर्टेंट है। जब ये क्वेश्चन को मैं कर रहा था तो मैंने सोचा यार ब्रेक इवन मतलब ब्रेक इवन तो हमने किया हुआ है, तो सर ऑप्शन तो हमारे पास दो है, एक है कॉल, कॉल के लिए ब्रेक इवन तब आएगा जब प्राइस बढ़ेगा, और एक है पुट, पुट के लिए ब्रेक इवन कब आएगा? जब प्राइस कम होगा। कॉल का एक्सरसाइज प्राइस क्या है सर? कॉल ऑप्शन का एक्सरसाइज प्राइस है 750, तो अगर 750 प्लस 60, हे भगवान शेयर का प्राइस बढ़े 750 से ऊपर और इतना बढ़े कि कम से कम प्रीमियम की तो रिकवरी हो जाए, तो 750 प्लस 60 टोटल मिलाकर ब्रेक इवन आएगा 810 में, अगर प्राइस बढ़े तो। कहीं 810 दिया है क्या? नहीं दिया। और पुट, पुट में बीईपी कब आएगा सर? पुट का एक्सरसाइज प्राइस क्या है? 600। सर प्राइस कम होना चाहिए, 600 माइनस 60, आंसर ब्रेक इवन आएगा 540 पर। आंसर क्या आएगा सर? 540। सर अगर 810 भी दिया रहता, 540 भी दिया रहता तो क्या करते? बेकार का क्वेश्चन ना ही करो तो एग्जाम पास में, ठीक है, आंसर 540। तीसरा रियल इस ऑप्शन के विषय में कुछ बोला है, बोले रियल ऑप्शन बताओ कौन सा स्टेटमेंट गलत है। रियल ऑप्शन जो है वो कैपिटल बजटिंग में ऑप्शन प्राइसिंग इवेलुएट करने के लिए, हाँ जी सही है ये तो। रियल ऑप्शन में हम या तो सप्लीमेंट करते हैं मतलब ऐड कर देते हैं, या तो रिप्लेस, रिप्लेस नहीं करते मतलब अबंडनमेंट कर देते हैं। हाँ जी रियल ऑप्शन में हम यही काम कर रहे थे, प्लीज मेरे रियल ऑप्शन का वीडियो देख लेना। रियल ऑप्शन डिफरेंट है फाइनेंशियल ऑप्शन से, यस बिल्कुल, और इसका पीरियड हायर होता है, हाँ जी ऑप्शन का पीरियड से रियल ऑप्शन तो हम कैपिटल बजटिंग डिसीजन हो। Real option are normally traded, traded नहीं होता है real option, normal option traded होता है, तो आंसर क्या जाएगा? वो। सर ये वाला क्वेश्चन तो हमको समझ में नहीं आएगा, इसके लिए तो भाई आपको देखना पड़ेगा रियल ऑप्शन का।
केस स्टडी टू, याद रखना कि ये एमटीपी में भी डला हुआ है, एमटीपी में डला हुआ है, प्लीज इसको अच्छे से कर। सर ये कहाँ से उठाया? ये भी स्टूडेंट लॉगिन करके निकाला है मैंने क्वेश्चन। सर ये क्वेश्चन कहाँ से? सिक्योरिटी वैल्यूएशन। और मुझे मालूम था कि भाई ये वाला टॉपिक अच्छे से करके जाना, सीरियसली बोल रहा हूँ, यहाँ से MCQs आएगा ही आएगा, बनता भी है ये। सर ये convertible bonds, convertible bond, option embedded bond या कन्वर्टिबल बॉन्ड्स। खैर मुझे मालूम है कि आपको सब पता होगा। फेस वैल्यू दिया हुआ है, यस, कूपन रेट है पंद्रह percent, number of shares per bond, अगर हम बॉन्ड को कन्वर्ट कराए तो हमें पच्चीस शेयर्स मिलेंगे और उसका मार्केट प्राइस है बीस रुपए, मतलब कन्वर्जन वैल्यू क्या है, कन्वर्जन वैल्यू स्टॉक वैल्यू पच्चीस इंटू बीस, तो सर कन्वर्ट कराने पे बॉन्ड का वैल्यू एक्चुअल में कन्वर्जन वैल्यू है फाइव हंड्रेड, ठीक है, स्ट्रेट वैल्यू है फोर हंड्रेड, ठीक है, और सर मार्केट प्राइस ज़्यादा ही होना है पाँच सौ पचास। और सर ये क्या है, फेस वैल्यू चार सौ पचास रुपये फेस वैल्यू, ध्यान रखना, यहाँ गड़बड़ हो सकता है, यहाँ गड़बड़ हो सकता है, चार सौ पचास रुपये फेस वैल्यू। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मेरे हिसाब से, प्लीज इसको देखकर चले जाना क्योंकि ये एमटीपी में भी डाल रखा है क्वेश्चन और इसका तो मैं MCQs बनता ही बनता। देखिए क्या मांग रहा है, पहले स्टॉक वैल्यू, स्टॉक वैल्यू को ही तो बोलते हैं conversion value of bond. Stock value हम निकाल चुके हैं, कितना आंसर आएगा पांच, ठीक है, okay. Percentage of downside risk, downside risk मैंने क्या बताया था, मैंने ये बताया था कि भैया मार्केट प्राइस क्या चल रहा है पाँच सौ पचास, क्या ये मार्केट प्राइस बॉन्ड का कम हो सकता है? कम हो सकता है, पर यार किसी भी हालत में चार सौ शेयर का प्राइस गिरेगा तो सर बॉन्ड का प्राइस भी तो कम होगा। हाँ, क्योंकि इसको कन्वर्ट कर सकते तो सर बॉन्ड का प्राइस भी कम होगा। बॉन्ड का प्राइस ज्यादा क्यों है? क्योंकि सर बॉन्ड में एक ऑप्शन है कि हम उसको शेयर्स में कन्वर्ट करा सकते हैं। भैया शेयर का प्राइस गिरा, मान लो शेयर्स का प्राइस गिरा तो बॉन्ड का प्राइस तो ऑटोमेटिक गिरेगा, यस, पर वो चार सौ से नीचे जाएगा नहीं। क्यों नहीं जाएगा? क्यों नहीं जाएगा? क्योंकि किसी भी हालत में अगर शेयर का प्राइस गिरा ना तो कन्वर्ट ही नहीं कराएँगे, बॉन्ड को एज it is रहने देंगे, एज ए नॉन कन्वर्टिबल, मतलब चार सौ से नीचे तो जाएगा नहीं। तो रिस्क कितने रुपए का है? डेढ़ सौ रुपए का। It means percentage निकाल रहे हैं, पाँच सौ पचास माइनस चार सौ डिवाइडेड बाय पाँच सौ पचास into hundred. Percentage of down side risk का दो फॉर्मूला है, या तो ये लगा लो या पाँच सौ पचास माइनस चार सौ डिवाइडेड बाय चार सौ इंटू हंड्रेड, दोनों दे रखा है आईसीए। अब सर कौन सा वाला सही है देख लेते हैं। पाँच सौ पचास माइनस चार सौ डिवाइडेड बाय पाँच सौ पचास into hundred, twenty seven point two seven. Answer ये भी हो सकता है।
और thirty seven point five answer ये भी हो सकता है, मुझे ये वाला ज़्यादा सही लगता पर मेरे हिसाब से मत चलना, ठीक है। देखते हैं सर, दोनों दिया होगा तो फिर तो ऐसा नहीं देगा, इंस्टीट्यूट इतना बुरा नहीं है आईसी। सर ये देख twenty seven point two MTP में जो क्वेश्चन दिया ना वो इसके हिसाब से दिया। चलो एमटीपी में आएँगे तब देख लेंगे। ओके आगे चले। कन्वर्जन प्रीमियम, कन्वर्जन प्रीमियम क्या होता है? क्या मार्केट प्राइस बॉन्ड का ज़्यादा है? हाँ सर। कितना ज़्यादा है सर? 550। और कन्वर्जन वैल्यू कितनी है? 500। तो सर कितने परसेंटेज ज़्यादा है? सर 550। कन्वर्जन वैल्यू से मार्केट प्राइस कितना ज़्यादा, दिस इज कन्वर्जन प्रीमियम। और दूसरे तरीके से निकाल सकते हैं शेयर्स के तरीके से, वो मैं निकालना नहीं चाहता, तो सीधा 500 डिवाइडेड बाय नीचे कन्वर्जन प्रीमियम बोला तो नीचे कन्वर्जन वैल्यू ही आएगा, तो आंसर आएगा 10%। गुड, आगे चले। Conversion parity price of the stock. Sir conversion parity price क्या होता है? कन्वर्जन पैरिटी प्राइस सुनना ध्यान से। मान लो आज बॉन्ड खरीदे सर साढ़े पाँच सौ का आएगा, और मान लो आज ही शेयर्स में कन्वर्ट करवा ले तो एक शेयर का प्राइस हमें कितना पड़ा? पैरिटी, पैरिटी का ये सब कॉन्सेप्ट समझा चुका हूँ। शेयर बॉन्ड कितने का खरीदा? साढ़े पाँच सौ का, और एक बॉन्ड में कितना शेयर्स आएगा सर? 25। तो बताइए एक शेयर कितने का पड़ा? पाँच सौ पचास divided by twenty five, sorry twenty, बाईस रुपए का पड़ा sir. This is conversion parity price. ठीक है सर, बाईस रुपए कोई मैंने निकाला होगा बाईस रुपये यह है तो ठीक, नहीं तो बाद में सोचेंगे क्या सर बाईस, ट्वेंटी टू रुपीज़ का रुपये ये नहीं है सर, ये वाला है, सॉरी ट्वेंटी टू रुपीज़ का एक शेयर। ठीक है, आप ऐसी गलती मत करना, आंसर सही निकल गए पता लगा कुछ और ही लिख कर आ गया। चलिए जी आगे, केस स्टडी नंबर थ्री, ये म्यूचुअल फंड का क्वेश्चन है या पोर्टफोलियो का समझ लो, म्यूचुअल फंड का बोलना चाहिए ज़्यादा अच्छा है। और ये क्वेश्चन भी अच्छा क्वेश्चन है, देखकर जाना पड़ेगा प्लीज़। वो तेरह केस स्टडी है ना, वो एक बार देखकर चले जाना। अ, ये क्वेश्चन कहाँ का है, बुक का है, आप भी जानते हो। मिस्टर एक्स इंटरेस्टेड है, एक लाख रुपया लगाना चाहते हैं, ठीक है, या तो पूरा की पूरा पैसा आप एक्स में लगा दो हंड्रेड परसेंट, या तो पूरा की पूरा वाई में लगा दीजिए, या तो एक लाख में से सिक्सटी परसेंट एक्स में लगा दीजिए और फोर्टी परसेंट वाई में लगा दीजिए, ठीक है जी।
एवरेज एनुअल रिटर्न एक्स और वाई का, ये एक्स का रिटर्न है, एक्सपेक्ट रिटर्न ऑफ एक्स बोल सकता हूँ बारह परसेंट, और सर वाई का रिटर्न ये दिया, एक्सपेक्ट रिटर्न ऑफ वाई दे बोल सकते हैं इलेवन परसेंट। आर एफ दिया आठ परसेंट, मार्केट का रिटर्न दिया टेन परसेंट, कोवेरियंस दे रखा है, ठीक है, मैट्रिक्स दे रखा होगा, कोवेरियंस मैट्रिक्स या कोवेरियंस मैट्रिक्स होगा। ये पहले भी मैं आपको बहुत अच्छे से समझा चुका हूँ इस क्वेश्चन को, ये ICAI का क्वेश्चन है और मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में भी डला हुआ, तो देख लीजिए। सर ये क्या है, ये वेरिएंस ऑफ एक्स, ये वेरिएंस ऑफ वाई, ठीक है सर। मांगा क्या है, स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ एक्स मांगा, एक्स, तो सर वेरिएंस को स्क्वायर कर दीजिए, मतलब, मतलब 4.4 को स्क्वायर रूट कर दीजिए, स्क्वायर रूट, तो सर इसको स्क्वायर रूट करने पे आ गया 2.097, आंसर देखो 2.097। दूसरा क्या पूछा है, पोर्टफोलियो रिटर्न, पोर्टफोलियो, पोर्टफोलियो मतलब वो 60% और 40%, ठीक है। इसका वेट मालूम है, इसका वेट मालूम हो जाएगा बारह इंटू पॉइंट सिक्स और ग्यारह into point four M plus M R C, eleven point six zero percent portfolio return, answer आएगा ये इलेवन पॉइंट सिक्स जीरो। इसके अलावा और क्या मांगा है, based on standard deviation optimum investment for mister A, इसको करना पड़ेगा। मुझे पोर्टफोलियो का स्टैंडर्ड डेविएशन, वो पूछा एक्स में पैसा लगा है या फिर वाई में पैसा लगा है कि पोर्टफोलियो में पैसा लगा है। और सच्चाई ये है कि अगर कोरिलेशन 1 से कम है, कभी भी पोर्टफोलियो का स्टैंडर्ड डेविएशन बढ़ेगा नहीं, या तो बराबर आएगा या तो कम आएगा। मेरी बात समझना। बताओ, वो पूछ रहा है कि स्टैंडर्ड डेविएशन के बेसिस पे बताइए कि हमें पैसा कहाँ लगाना चाहिए। स्टैंडर्ड डेविएशन पोर्टफोलियो में लगाना चाहिए कि एक्स में लगाना चाहिए कि वाई में लगाना चाहिए कि इंडिफरेंस होगा। Both mutual fund Y and mix are indifferent. मेरी बात समझने की कोशिश करना, इसका तो नहीं मालूम और मैं अभी कैलकुलेशन नहीं कर सकता, वो आप कर लेना। बस मैं कॉन्सेप्ट की बात करूं तो पोर्टफोलियो का स्टैंडर्ड डेविएशन कभी भी कम ही होगा, पर आप कैलकुलेशन कर लेना। पर मुझे ऐसा लग रहा है आंसर पोर्टफोलियो होगा, प्लीज कैलकुलेट, क्योंकि मेरा किया हुआ क्वेश्चन है, पर आप कैलकुलेशन कर लेना। कैस-, कैलकुलेशन कैसे करोगे, आप पोर्टफोलियो का स्टैंडर्ड डेविएशन निकाल ले लोगे एक्स और वाई का। और सर कैसे निकालेंगे वो आपको पता है, एक्स और वाई का standard into weight of A वाले फॉर्मूले से कर लेना, वो इसी का कम आएगा, और बाकी दो का तो निकला। हालांकि यहाँ शब्द जो लिखा है ना वो पोर्टफोलियो लिखा, हालांकि ये मार्केट होना चाहिए, ठीक है। ये क्वेश्चन को किया हुआ है तो मैं ज़्यादा टाइम नहीं लगा।
केस स्टडी फोर, अ, ये कहाँ से उठाया है सर? ये शायद आपके एमटीपी का क्वेश्चन हो, पर पढ़ लेते हैं। एमटीपी नहीं, एमटीपी का क्वेश्चन नहीं है, ये भी ICAI के स्टूडेंट लॉगिन से मैंने उठाया क्वेश्चन। कहाँ का क्वेश्चन है सर? ये मर्जर का क्वेश्चन है। पढ़े, देखा P limited is studying the possible acquisition of Q limited. भाई पी लिमिटेड है परचेसिंग कंपनी जो किसको खरीद रही है? Q limited. By way of merger, earning after tax दिया, नंबर ऑफ शेयर्स दिया। सर अर्निंग आफ्टर टैक्स से तो नंबर ऑफ शेयर्स निकल सकता है ना, दस लाख डिवाइडेड बाय दो लाख, ईपीएस आ गया पाँच लाख डिवाइडेड बाय पचास, और इसका ईपीएस आ गया छः। मार्केट प्राइस मालूम है, book value per share. The merger shall be gone through by exchange of equity share and exchange ratio is set, exchange ratio weight दे रखा ईपीएस के बेसिस पे पचास परसेंट, पच्चीस परसेंट, पच्चीस। और स्वैप रेशियो कैसे निकलते थे? Vendor company divided by purchasing company, मतलब EPS six by five, six by five, six by five. EPS के बेसिस पे आ गया one point two, market price sixty by seventy, market price के बेसिस पे आ गया पॉइंट एट जीरो और एक सौ पाँच डिवाइडेड बाय दो सौ दस, इसके हिसाब से आ गया पॉइंट फाइव स्वैप रेशियो। अगर मैं वेटेड एवरेज कर दूं तो कंप्लीट स्वैप रेशियो निकल जाएगा। यस, तो स्वैप रेशियो आ गया फुल एंड फाइनल point nine two five. देखिए एक बार स्वैप रेशियो मांगा पहले, तो ये तो दिख गया point nine two five. Based on the swap ratio as per weight, the total number of shares, कितने शेयर्स इश्यू करेंगे पल है, सामने वाली कंपनी में पचास हजार शेयर्स है और स्वैप रेशियो से मल्टीप्लाई कर देंगे तो पचास हजार into point nine two five, तो नंबर ऑफ शेयर्स इश्यू आ गया four six two five, four six two five, four six two five zero. ठीक है, आगे चलते हैं। The merger of EPS, post merger EPS निकाल, तो आ जाओ पोस्ट मर्जर ईपीएस निकालते हैं। Post merger yes sir, combine earning हो गई तेरह लाख, कंबाइन अर्निंग डिवाइडेड दो लाख टू फोर सिक्स फाइव, तो तेरह लाख divide two four six two five zero, तो आंसर आ गया फाइव पॉइंट थ्री फोर। फिर से देख लो भाई, तेरह लाख divided by two four six five zero.
ठीक तो है five point two eight, five eight sir आ रहा मेरा five point, five point two, answer आएगा थ्री। क्वेश्चन देखना, ये एमटीपी में भी डला हुआ है। क्वेश्चन नंबर फोर भी है यार, देखते हैं। In case of Q Limited wants to be sure that EPS is not diminished, मतलब यार ईपीएस में चेंज नहीं होना चाहिए, ऐसा एक्सचेंज रेशियो बताइए। और इसके लिए मैंने आपको शॉर्टकट बोल रहा, इसका मतलब वो कहना चाहता है ईपीएस के बेसिस पे एक्सचेंज रेशियो, और आंसर आएगा टू। इसमें समझ, सोचने समझने वाली कोई बात ही नहीं, ठीक है। ये है हमारे एमटीपी मार्च केस नंबर फाइव, मार्च की एमटीपी मतलब एमटीपी सीरीज वन, उसका क्वेश्चन है। और उसमें शायद तीन से दो तीन क्वेश्चन डाल रखा है, एक बार पढ़े क्या, पढ़ते हैं। केस स्टडी नंबर फाइव, आप खुद से कर सकते हो, ऐसा कुछ स्पेशल नहीं है। एक बार पढ़ो क्वेश्चन को। सर ये क्वेश्चन मर्जर का दिख रहा है, बिल्कुल सही मिस्टर, ये क्वेश्चन लेकिन अच्छा है यार, ये ऐसा टाइम पास क्वेश्चन नहीं, क्वेश्चन अच्छा है। Mister Y has invested in the three mutual fund as per the following details X Y Z, amount of investment, NAV दे रखा है बिगनिंग का, तो नंबर ऑफ यूनिट्स निकल जाएगा, डिविडेंड रिसीव्ड दे रखा है, ठीक है, और एनएवी दे रखा है लास्ट का, और इफेक्टिव यील्ड पर एनम दे रखा है नाइन पॉइंट सिक्स सिक्स, और एक साल में तीन सौ पैंसठ दे, ठीक है। मांग क्या रहा, on the basis of over information choose the most appropriate answer, ठीक है। आपको निकालना है टोटल एनएवी ऑफ वाई, वाई पहले दे दिया है, याद रखना, मैं गलती से एक्स कर लिया था। बोले वाई का एनएवी निकालिए इकतीस मार्च दो हज़ार तेईस का, तो सर एनएवी तो दिया है ना दस रुपए, बोले पर यूनिट नहीं टोटल निकालिए। अब टोटल कैसे निकालेंगे सर, आठ लाख था तो नंबर ऑफ यूनिट्स निकाल लेते हैं, आठ लाख डिवाइड किससे कर देंगे दस रुपए दस पैसे, और इंटू किससे कर देंगे दस से। बात समझ में आ रही है ना, आठ लाख डिवाइडेड बाय दस रुपए दस पैसे इंटू दस, seven nine two zero seven nine, answer आएगा सी, ठीक है। ओके सर, आगे चले।
अगला क्वेश्चन क्या, total yield of X, X का पूछा है और यील्ड निकालना रुपीस में, यील्ड का मतलब कमाई, निकाल सकते हैं आराम से, कमाई एक्स का सर नौ हज़ार की तो कमाई है, और सर ये पाँच पैसे की और कमाई है, मतलब, मतलब ऐसे कर लो चार लाख इंटू पॉइंट जीरो फाइव भी कर सकता हूँ, पर सुनो सुनो ऐसे नहीं, पॉइंट जीरो फाइव नहीं, पहले यूनिट से मैं ध्यान से देखना, चार लाख डिवाइडेड बाय दस रुपये तीस पैसे किया तो ये नंबर ऑफ यूनिट्स आ गया, इंटू दस रुपये पैंतीस पैसे किया तो ये आ गया four zero one nine four one. Amount बढ़ा तो कितने से बढ़ा, अमाउंट निकल जाएगा क्या, यस माइनस चार लाख। तो सर ये कमाई हो रही है एनएवी की one nine four one point seven four, ये एनएवी के बढ़ने की वजह से, और नौ हज़ार ऐसे प्लस नौ हज़ार, तो टोटल कमाई हो गई one zero nine four one. Answer आएगा ये one zero nine four one point seven five seven three चल जाएगा इतना तो टोटल कमाई। Number of days for which Mister X is held would be approximate, कितने दिनों के लिए होल्ड कर रखा है, ये क्वेश्चन अच्छा है, अब ध्यान से समझ। क्या होल्डिंग पीरियड रिटर्न निकाल सकते हैं परसेंटेज में या यील्ड निकाल सकते हैं? टोटल कमाई हो रही है one zero nine four one point three, कितना लगाकर सर चार लाख लगा इंटू, बोलो हाँ, डिवाइडेड बाय चार लाख इंटू, तो ये अप्रोक्सीमेट आ गया sir two point seven three five percent. ये आ गया होल्डिंग पीरियड रिटर्न। और एनुअल रिटर्न कैसे निकालते हैं सर? एनुअल रिटर्न निकालते हैं two point seven three five into तीन सौ पैंसठ दिन डिवाइडेड बाय एक्स, जितने दिनों तक होल्ड कर रखा है, और एनुअल रिटर्न हमको दे दिया है, और एनुअल रिटर्न हमको कितना दिया है परसेंटेज में, nine point six six percent. तो डेज निकल जाएगा कि कितने दिनों तक होल्ड कर रखा है, तो two point seven three five into सौ पैंसठ divided by nine point six six, answer आ रहा है एक सौ तीन दिन के आसपास, वन जीरो।
वाई का पूछा मैंने, एक्स का निकाल, एक्स का भी पूछा 103 डेज, वाई का आप निकाल लोगे वापस नंबर ऑफ डेज, तो पहले आप रिटर्न निकाल, अब निकाल लोगे वाई का निकाल लोगे, ठीक है, वाई का होमवर्क। ये वाला क्वेश्चन होमवर्क दे रहा हूँ, एमटीपी का क्वेश्चन है, प्लीज इसको कर लेना। सिमिलर क्वेश्चन मैंने करवाया हूँ आपको, प्लीज इस क्वेश्चन को कर लोगे। क्वेश्चन ये अच्छा है, ये पॉइंट नंबर 8 अच्छा है, क्वेश्चन नंबर 8 ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। इंट्रिंसिक वैल्यू निकालना है, डिस्काउंटिंग किससे करना, 15% से। यहाँ मुझसे गलती हो रही थी, मैंने कूपन जो दिया है, देखो ना मेरी बात से, इंट्रिंसिक वैल्यू मांगा था, मेरे ख्याल से कर लिया होगा आपने इस क्वेश्चन को, तो दिक्कत नहीं होगी आपको। इंट्रिंसिक वैल्यू निकालना, बस याद रखना फेस वैल्यू है 250 और 12%, मतलब 250 का 12%। कूपन ले लेना 30 5 साल तक और 250, और डिस्काउंटिंग किससे करना 15% से, तो इंट्रिंसिक वैल्यू निकल जाएगा। वो यही पूछ रहा अगर 15% से डिस्काउंटिंग करे तो बताइए इंट्रिंसिक। बाकी क्वेश्चन अच्छा था, बना लोगे इस टाइप का क्वेश्चन मैंने बताया। क्वेश्चन नंबर 7 ये थोड़ा, अ, नया क्वेश्चन था, मतलब ये सीधा बुक से उठाकर, थियोरेटिकल क्वेश्चन था, बुक से उठाकर नहीं दिया। ओके सर, एक बार देखिए क्या, suppose your, uh, financial consultant are following 3 client, आपके पास 3 क्लाइंट आए हुए हैं और आपसे पूछ रहे हैं कि भैया हम लोगों को इन्वेस्टमेंट करना है सर, ठीक है, पर हमारा बैकग्राउंड अलग-अलग है, हम कुछ और ही चाहते हैं, हमारा रिस्क अलग-अलग है। तो आप अपने क्लाइंट से पूछोगे, बताओ, पूछो क्या चाहते हो, तो क्लाइंट ए क्या चाहता है, क्लाइंट ए, क्लाइंट ए चाहता है कि हम फिक्स इनकम सिक्योरिटी में इन्वेस्टमेंट करने का, अच्छी बात है, कीजिए, मतलब आप रिस्क नहीं लेना चाहते। और पर दिक्कत क्या है कि हम बुरी कंपनी में पैसा नहीं लगाना चाहते, हमें प्रॉब्लम है क्रेडिट रेटिंग देखकर ही हम पैसा लगाएँगे, मतलब उसको डर किस बात का, फिक्स इनकम तो ठीक है, पर बोले हम क्रेडिट रेटिंग देखेंगे, इसके अलावा फाइनेंशियल रेशियो भी चेक करेंगे। इसका मतलब उनको ये डर है कहीं पैसा डुबा ना ले, ऐसा नहीं है कि फिक्स इनकम में लगा रहे तो कहीं भी लगा दो, सोच समझ के लगाएँगे। क्लाइंट ए का ये कहना। क्लाइंट बी क्या चाहता, क्लाइंट बी क्या चाहता कि हम भी फिक्स इनकम में लगाएँगे, मतलब ये भी रिस्क नहीं लेना चाहता, और हम पूरे समय के लिए लगाएँगे over a period of time by holding the security, और जो होल्ड करेंगे वो कहाँ तक करेंगे, मैच्योरिटी तक।
और क्लाइंट सी कहता कि भैया मैं रिस्क लेना चाहता हूँ सर, और मैं इंटरेस्टेड हूँ स्टॉक्स में पैसे लगाने के लिए, बहुत अच्छी बात है। और उसको विश्वास है, उसको विश्वास ये है कि प्राइस रिफ्लेक्ट ऑल इंफॉर्मेशन, हाँ एफिशिएंसी मार्केट, उसको ये विश्वास है कि जो शेयर का प्राइस है उस पर ऑल इफेक्ट आ चुका है, मतलब आप चार्ट देखकर पता नहीं लगा सकते कि शेयर का प्राइस किधर जाएगा। चार्ट से टेक्निकल एनालिसिस को यूज नहीं कर सकते। ये मैंने एफिशिएंट मार्केट हाइपोथेसिस में करवा रखा है। मांग क्या रहा है? On the basis of above information, choose the most appropriate answer. The main factor to be considered in selecting fixed income for client A के लिए हमें कौन से फैक्टर को ध्यान में रखना है? तो सर जी वो क्या रिस्क लेना चाहता था? नहीं, मतलब उसको प्रॉब्लम था क्रेडिट रेटिंग पर, तो हमें जो उसके लिए फैक्टर ध्यान में रखना वो ध्यान में रखना रिस्क ऑफ डिफॉल्ट, वही तो टेंशन था। दूसरा, क्लाइंट बी के लिए क्या ध्यान में रखना है? वो मैच्योरिटी तक होल्ड करना चाहता था, it means उसके लिए हमें यील्ड निकालना, यील्ड टू मैच्योरिटी तक निकालना। रिस्क ऑफ डिफॉल्ट, ये तो sir weak form of efficiency is prevailing in the market, बोल रहा है कि एफिशिएंट मार्केट है, तो आप चार्ट देखकर पता नहीं लगा सकते। तो which approach is best for selection of equity? Technical analysis. Technical analysis useless हो जाएगा, तो हमको फंडामेंटल एनालिसिस यूज करना पड़ेगा। टेक्निकल एनालिसिस, फंडामेंटल एनालिसिस, मतलब सर ये सिक्योरिटी एनालिसिस का क्वेश्चन है। फिर वही मर्जर का क्वेश्चन पूछा है, ये आप करोगे, इसमें कुछ है नहीं है करने के लिए। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स दिया है, on the basis of information मांगा है, इजी क्वेश्चन है, कर लोगे, कुछ भी नहीं है। ये क्वेश्चन सबसे आसान क्वेश्चन एमटीपी में डाला हुआ था सीरीज वन। अब बात करते आरटीपी के क्वेश्चन, तो मैंने ये क्वेश्चंस आपको ऑलरेडी करवा रखे हैं, जो आरटीपी डाला है, आरटीपी का पूरा डिस्कशन किया है, तो वहाँ से प्लीज़ ये क्वेश्चन देख। ये क्वेश्चन सिक्योरिटाइजेशन का क्वेश्चन मैं आपको करवा दिया हूँ, ये क्वेश्चन मैं करवा चुका हूँ। एफिशिएंट मार्केट हाइपोथेसिस का क्वेश्चन था, फिल्टर रूल टेस्ट वगैरह पूछा था। हाँ, ये क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट मैंने करवाया हूँ, आरटीपी करके डाला हुआ हूँ, गूगल ड्राइव में चेक करोगे आपको आरटीपी।
और सर ये भी करवा चुके हो, ये भी आरटीपी का क्वेश्चन है, नहीं ये आरटीपी का नहीं है, ये आ गया हमारा एमटीपी सीरीज टू। टोटल तीन क्वेश्चन डले हैं, इलेवन ट्वेल्व थर्टीन। एक कैंसिलेशन का भी क्वेश्चन डाला है फॉरेक्स का, अर्ली डिलीवरी का, कैंसिलेशन का नहीं, अर्ली डिलीवरी। देखिए तो Case Scenario वन लिखा है, खैर हमारे लिए केस स्टडी इलेवन है, Case Scenario इलेवन। प्लीज इतने तो देखकर चले जाना, इतना टाइम तो होगा आपके पास, और देखकर नहीं, वीडियो देखो ना देखो भाई, क्वेश्चन तो देखना ही पड़ेगा। देखो, during one business meeting at X Y Z, one of the member pointed out that while evaluating the performance of any company one should not only see its operating income but should also analyze capital structure as well. कहानी दे रखा है, WACC capital changes on the basis of capital structure, ठीक है। आ, बाकी फैक्टर को तीन कंपनी का डेटा दे रखा है, एक का नाम है अल्फा, बीटा और गामा, और उसकी ऑपरेटिंग इनकम सबकी इक्वल है बोल रहा है, और कैपिटल स्ट्रक्चर अलग-अलग है। और इंफॉर्मेशन देखते ही समझ में आ जाएगा आपको कि ये जो क्वेश्चन है ये क्वेश्चन, अ, स्टडी मैट का है या हमारी बुक का है। हमारी बुक भी तो स्टडी मैट से ही। सर ये, अ, ईवा का क्वेश्चन, बिल्कुल सही, economic value added, business valuation. सब में सारी कंपनी में जो है बीस-बीस लाख रुपया लगा है, डेट अलग-अलग है, डेट यहाँ पॉइंट एट है, पॉइंट फाइव है, पॉइंट आउटस्टैंडिंग शेयर्स दे रखा, प्री टैक्स दे रखा, pre tax cost of debt, तो सर इसके लिए हम केडी निकाल लेंगे, और केई दिया हुआ है और ईबीआईटी दिया है, और टैक्स का रेट है थर्टी फाइव परसेंट। तो एक बार केई बता दो, सोलह sixteen into point six five, तो सर इसका आ गया K D ten point four, और thirteen into point six five इसका आ गया एट पॉइंट फोर फाइव, और fifteen into point six five ये आ गया नाइन पॉइंट सेवन, ठीक है, ओके। अ, टैक्स का रेट है, प्राइस अर्निंग रेशो दे रखा है इलेवन। अ, इस सिनारियो के बेसिस पे आपको बताना है, क्या बताना है, डब्ल्यू एस सी सी निकालना अल्फा का। अल्फा कहाँ है भाई? सर ये है अल्फा, और डब्ल्यू एस सी सी तो हमको पता है, वेटेड एवरेज करना है, पॉइंट एट है डेट, डेट है पॉइंट एट, तो ये हो गया टू, तो ten point four into point eight M plus twenty six into point two M plus M R C, thirteen point five two.
डब्ल्यू एस सी हमने निकाल लिया। दूसरा क्वेश्चन क्या मांगा है सर? ईवा निकालना है किसका? बीटा का। ये तो गलत बात है यार, अल्फा का माँगता तो कितनी आसानी से। सर ईवा कैसे निकालते? ईवा निकालते हैं EVA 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 NOPAT minus capital employed into A. तो सर पाँच लाख है E B I T into point six five करेंगे तो ये आ गया नोपेट तीन लाख पच्चीस हज़ार और कैपिटल एम्प्लॉयड तो सर बीस लाख है ही, दिख रहा है ना आपको, तो थोड़ा इधर कर डब्ल्यू एस सी सी निकाल ही लेंगे। Eight point four five into point five M plus twenty two into point five M plus M R C, ये आ गया फिफ्टी पॉइंट फाइव परसेंटेज। तो बीस lakh into fifteen point two two five percentage, ये तो कम आ रहा है, माइनस तीन लाख पच्चीस हज़ार, ईवा पॉजिटिव है बीस हज़ार पाँच सौ, बीस हज़ार पाँच सौ। गामा लिमिटेड का प्राइस निकाल, तो प्राइस क्योंकि प्राइस अर्निंग रेशियो दिया है तो ईपीएस इंटू प्राइस गामा, इधर है गामा, सर ये है गामा, तो सर ये ईबीआईटी, इसमें से इंटरेस्ट माइनस करना पड़ेगा, पहले ईपीएस निकालना पड़ेगा। सर डेट कितने के हैं? बीस लाख इंटू चार लाख के डेट, तो ईबीआईटी है पाँच लाख, चार लाख का डेट का रेट कितना है? पंद्रह परसेंट, चार लाख का पंद्रह परसेंट माइनस किया तो साठ हज़ार आ गए सर, ये आ गया चार लाख चालीस हज़ार। ऐसे लिख रहा हूँ चलेगा ना, मैं प्रेजेंटेशन नहीं कर सकता। चार लाख चालीस हज़ार का आफ्टर टैक्स कर लेते हैं इंटू पॉइंट सिक्स फाइव, तो sir two lakh eighty six thousand आ गया आफ्टर टैक्स। ये आ गया earning after tax divided by number of shares lakh, sir two point eight six आ गया ईपीएस, तो ग्यारह से मल्टीप्लाई कर दें थर्टी वन पॉइंट फोर सिक्स करें आंसर वन पॉइंट फोर है। सिंपल है, ईपीएस निकालना प्राइस अर्निंग रेशियो से मल्टीप्लाई, और फिर मार्केट कैप और alpha, market cap for alpha कुछ नहीं यार, जो अर्निंग आफ्टर टैक्स है उसको प्राइस अर्निंग रेशियो से मल्टीप्लाई कर दो, टेंशन का बात समझ रहे हो। अर्निंग आफ्टर टैक्स सर पाँच लाख में से बीस लाख का अस्सी प्रतिशत मतलब सोलह लाख, सोलह लाख का सोलह परसेंट इंटरेस्ट, सोलह लाख का सोलह percent, two lakh fifty six thousand interest हो गया।
अब पाँच लाख में से two lakh fifty six thousand minus करेंगे तो two lakh forty four thousand after tax कर दो इंटू पॉइंट सिक्स फाइव, तो one five eight six hundred into ग्यारह कर दो, सीधा सीधा मार्केट कैप निकल जाएगा, या फिर एम पी एस से मल्टीप्लाई कर देना नंबर ऑफ शेयर्स, कैसे करना, one seven four four six double है, वन सेवन फोर फोर सिक्स, ठीक, ओके सर। चलिए आगे, ईपीएस ऑफ बीटा लिमिटेड ये कर लोगे ना यार। हाँ सर, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है, कैंसलेशन पे पढ़ते हैं सर। जब भी कैंसलेशन या अर्ली डिलीवरी आती तो स्वैप वैप का चक्कर आता ना, थोड़ा छोटा कर लूँ, दिख रहा होगा ना आपको, इसमें मुझे डिजाइन बनाना पड़ेगा। फर्स्ट अक्टूबर 2003 मिस्टर एक्स एक एक्सपोर्टर है, मिस्टर एक्स होगा, एक्सपोर्ट किया होगा तो सर उसको आने वाला होगा, और आने वाला है डॉलर, तो यहाँ बैंक होगी, और सर डॉलर आया, कितना डॉलर आने वाला है, एक लाख, और सर कौन सी डेट में आने वाला है, इकतीस दिसंबर। ये डायग्राम के बिना मेरा काम नहीं होगा। हाउएवर ड्यू टू रिक्वेस्ट, और जब आने वाला, however due to request of the importer mister X receive, और मिस्टर एक्स को इकतीस दिसंबर की जगह अठारह नवंबर को ही डॉलर आ गया, अट्ठाईस नवंबर, अट्ठाईस, मतलब सर अर्ली डिलीवरी है, यस, तो इसमें स्वैप वैप का दिक्कत होता है, स्वैप लॉस स्वैप गेन, यस, सब कुछ होता है, तो यहाँ कवर जरूर किया होगा, यस, दूसरी बैंक के साथ कवर हुआ होगा कि जो आएगा हम दे देंगे एक लाख, और कौन सी डेट में दे देंगे, इकतीस दिसंबर। पर सामने वाला कब आ गया सर, सामने वाला तो अट्ठाईस नवंबर को आ गया, तो फिर उस कंडीशन में क्या हमको लेना ही पड़ेगा, यस, और लेना ही पड़ेगा तो लेकर करेंगे क्या, लेकर हम दूसरी बैंक को ट्रांसफर कर देंगे, यस है, दूसरी बैंक को ट्रांसफर करेंगे, मतलब दूसरी बैंक हमसे खरीदेंगे कितने में, एटी फाइव पॉइंट टू, मजबूरी है, पर इसको तो एक महीने बाद देना पड़ेगा, तो फिर हम एक फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, इसको बोलते हैं स्वैप। कौन सा स्वैप, सेल बाई स्वैप, याद है। और दूसरी बैंक सर हमसे, दूसरी बैंक हमको बेचेगी eighty five point two seven plus point one five, eighty five point two seven plus point five या एटी फाइव पॉइंट।
फाइव पॉइंट फोर। इन दोनों के बीच का डिफरेंस आता है स्वैप गेन या स्वैप लॉस। तीन सौ पैंसठ दिन कंसीडर करना प्रीवियस और रेट ऑफ इंटरेस्ट है ट्वेल्व परसेंट, ठीक है। Based on the above scenario choose the most appropriate answer. बताओ भाई, the bank may accept the request of customer of delivery before due date. Yes, early delivery provided. Customer को क्या क्या होगा, तो सुनना ध्यान से, कस्टमर को क्या होगा। कस्टमर से बैंक जो है ये दे तो देगी, एक लाख डॉलर खरीदेगी, पहले खरीद लेगी और इसी रेट पे खरीदेगी जिस रेट पे बात हुई है। किस रेट पे बात हुई है? 85.40 के साथ। बट कस्टमर से स्वैप लॉस अगर हो रहा है तो उसका पैसा वसूल किया जाएगा, स्वैप गेन होगा तो हम ट्रांसफर कर देंगे। और interest on outlay of fund होगा वो भी वसूल किया जाएगा, interest on inflow of fund होगा तो हम दे देंगे। ये बात हो चुकी है हमारी। सबसे पहले बताओ कस्टमर से क्या पैसा वसूल किया जाएगा? स्वैप लॉस का पैसा वसूल किया जाएगा और कोई इंटरेस्ट होगा, अगर कोई आउटफ्लो या इनफ्लो होगा उसका पैसा वसूल किया जाएगा। यहाँ समझा दूँ कि पहले, यस सुनना ध्यान से। कस्टमर आप आए, जल्दी आए, बहुत अच्छी बात है, पर आपके आने की वजह से मुझे डॉलर बेचना पड़ा दूसरी बैंक को, मैं बैंक हूं, दूसरी बैंक को 85.22 के हिसाब से और वापस खरीदना पड़ा 80.42 के हिसाब से, इसकी वजह से मुझे स्वैप लॉस हो रहा है और ये स्वैप लॉस का पैसा मैं आपसे रिकवर करूंगी। डिफरेंस 85.22 माइनस 85.42 इंटू, तो सर स्वैप लॉस का हम आपसे बीस हजार रुपये वसूल, किससे? कस्टमर से। और कस्टमर आपके आने की वजह से और एक दिक्कत है, जब हमने आपको डॉलर बेचा तो हमारे पास पैसा आया eighty five lakh forty thousand, eighty five lakh forty, पैसा आया नहीं, पैसा गया। एक लाख डॉलर खरीदा, पैसा गया, गया सर ये आउटफ्लो है। और इन डॉलर्स को हमने दूसरी बैंक को दिया तो हमें जो मिला वो मिला eighty five lakh twenty two thousand आज। तो आज की आज में मेरे जेब से चला गया eighty five lakh forty thousand minus eighty five lakh twenty two thousand. तो सर अठारह हजार रुपए का मेरा आउटफ्लो है, अठारह हजार। इस पे हम बारह परसेंट के हिसाब से आपसे इंटरेस्ट भी लेंगे और कितने दिन का लेंगे? तीस दिन, तीस या इकतीस, वो देख लेंगे हम लोग। तो मेरी बात समझना, मैं सामने वाले से क्या वसूल करूंगा, इसका कॉन्सेप्ट का अगर आपको वीडियो चाहिए तो आप डिस्क्रिप्शन में बोलो, मैं इसका वीडियो डाल दूंगा। अर्ली डिलीवरी मैंने करवा रखा हूँ डिस्क्रिप्शन में, मतलब यूट्यूब वाले बच्चे, रेगुलर वालों के पास तो वीडियो है, ठीक है।
तो बताओ कस्टमर से क्या वसूल करोगे? स्वैप डिफरेंस वो तो वसूल करेंगे, इंटरेस्ट ये भी वसूल करेंगे, swap difference plus interest yes. और अगर कोई फिक्स चार्ज है भैया तो वो भी देना पड़ेगा, हंड्रेड रुपीज हुआ करता था। Fix charge plus swap difference plus interest no outlay. In case of early delivery bank shall charge interest on outlay of fund rate not less than बारह परसेंट, बारह परसेंट ही तो रेट दिया। स्वैप डिफरेंस निकाला था हमने, बीस हजार आया था शायद। स्वैप लॉस कितना, बीस और इंटरेस्ट सर अठारह हजार पर बारह परसेंट कितने, तीस या इकतीस देखना पड़ेगा, इकतीस दिन मान लीजिए तीन सौ पैंसठ, वन एटी थ्री के। Payable by X, payable by bank, payable by X होगा यार, एक्स से वसूल करेंगे, लॉस हो रहा है। तो ये क्वेश्चन था स्वैप कैंसिलेशन का। अच्छा और भी है, net inflow to mister X, mister X को कितना मिलेगा, एक्स को कितना, eighty five lakh forty thousand mister X को मिलना चाहिए, एटी फाइव लाख पर बीस हज़ार रुपये आप काट लोगे स्वैप डिफरेंस का, और वन एटी थ्री के आसपास किसका काटोगे, इंटरेस्ट का, तो eighty five lakh forty thousand minus बीस हज़ार वन एटी, तो eight five one nine, eight five one nine eight, wow sir आया, ठीक है। तो ये भी क्वेश्चन अच्छा था। लास्ट क्वेश्चन देखें एमपी, इस क्वेश्चन के लिए तो बहुत सारी डिमांड भी थी, नेटिंग का क्वेश्चन था, तो एक बार देखें। तो ये क्वेश्चन जो है ना, ये नेटिंग से पूछा गया है, आ, कुछ नहीं, कॉमन सेंस है, हालाँकि नया क्वेश्चन है तो प्लीज़ देख कर जाओगे। सर एक बार देखिए, बोल रहा है यूएस पेरेंट कंपनी है सब्सिडरी इन फ्रांस, जर्मनी, यूएस में तो डॉलर चलता है। The amount, the amount due to and from the affiliates is converted into common currency, that is dollar, and entered in the following matrix. तो ये मैट्रिक्स क्या दिया हो, ये इंपॉर्टेंट है भाई।
France, Germany, UK, Italy total, और ये रिसीव, रिसीविंग एफिलिएट्स, मतलब सर ये, ये कंट्री कौन सी ये रिसीव करेगी और पे करेगी। ये सपोज क्या कहना चाहता है, फ्रांस रिसीव करेगी जर्मनी से 80, यूके से 120, इटली से 200। बात समझ में आ रही है ना? और सर जर्मनी रिसीव करेगी फ्रांस से। अब यहाँ एक बात है, हमें नेटिंग करना है। तो सर देखो यार, फ्रांस, फ्रांस और जर्मनी की बात करो सबसे पहले। सर फ्रांस रिसीव करने वाली जर्मनी से अस्सी हजार डॉलर, एटी थाउजेंड, और सर जर्मनी रिसीव करने वाली फ्रांस से, तो क्या न-, ये तो यार उसी से लेना है उसी को देना है, तो नेटिंग तो वैसी ही हो गई। इसको बोलते हैं बायलेटरल। पहले आपस में नेटिंग कर लो ना यार, बात खत्म। आप ही से लेना है आप ही को देना है, तो काम खत्म। और वो मैं यही करूंगा, वो कैसे करूंगा? तो सबसे पहले फ्रांस की बात करो, जर्मनी से कितना लेने वाला है, ये लेने वाला है, ये सब, सब रिसीविंग है, लेने वाला है 80 और जर्मनी लेने वाली है 120, तो इसमें से कम कौन सा है ये? तो सर ऐसा कर लेते, इसको कर देते 0 और इसको कर देते हैं 40। बात समझ में आ रही है आपको? सर इसका मतलब जर्मनी नेट में 40,000 ले लेगी, यस देगी कुछ नहीं, 40,000 ले लेगी। बस मैं वही करने वाला हूँ। पहले ना बायलेटरल कर लेते हैं सर, बायलेटरल मतलब आपस में लेन देन को खत्म करते हैं। अब फिर से फ्रांस और यूके, तो फ्रांस लेने वाली 120 किससे? यूके से। अब यूके की बात करो, यूके और फ्रांस का कितना? 160, यूके लेने वाला 160। अब सर फ्रांस और यूके का कम कौन सा है? 120। सर इसको कर देते हैं 0 और इसको कर देते हैं 40। कॉन्सेप्ट सिंपल है, आपस में लेन देन खत्म कर रहे हैं। It means net में यूके ले लेगा 40, जो भी ज्यादा है वो ले लेगा। ठीक है सर, फ्रांस और इटली का भी देख ले कि सर, यस, फ्रांस लेने वाला इटली से 200 और इटली फ्रांस से, सर ये तो खत्म ही हो गया, ये तो पूरा खत्म हो गया, मतलब ये आपस में लेन देन वैसे ही मैंने खत्म कर दिया, बायलेटरल नेटिंग। अब सर जर्मनी की बात कर लेते हैं, जर्मनी फ्रांस का तो हो गया, जर्मनी जर्मनी का होगा नहीं, अब जर्मनी और यूके का तैयार हो सर। जर्मनी लेने वाला रिसीव करने वाला 80, किससे? यूके से। तो अब यूके को देखना पड़ेगा, यूके और जर्मनी। सर यूके और जर्मनी 120, मतलब यूके को लेना 120 और जर्मनी को लेना 80, तो इसको देंगे नहीं और यूके वाला डिफरेंस में 40 ले ले। अब सर जर्मनी और इटली भी देख ले क्या, जर्मनी लेने वाली इटली से 160 और इटली लेने वाला है जर्मनी से 60। सर जर्मनी ले लेगा डिफरेंस, ये तो जीरो हो जाएगा, और ये डिफरेंस कितना हो गया 100।
सौ। बात समझ में आ रही है? जर्मनी नेट में सौ ले लेगा किससे? इटली। बात खत्म। यूके की बात कर ले लास्ट, इधर का भी हो गया, इधर का भी हो, यूके और इटली। यूके और इटली का काम खत्म कर। यूके लेने वाला है 140 और इटली लेने वाला 120। सर ये भी खत्म करते हैं। डिफरेंस बायलैटरल नेटिंग। अब इसको प्रॉपर एक बार लिख लेते तो ज़्यादा कौन किसको दे। सर यहाँ फ्रांस सबसे पहले, जर्मनी आ गया, ये भी लिख लो सर, और इटली लिख लेते। अब कौन किसको देने, कौन रिसीव करने वाला, ऐसा लिखते। तो चलो फ्रांस रिसीव कुछ नहीं करने वाला है। रिसीव वाली बात करूं तो जर्मनी रिसीव करने वाला है फ्रांस, ये जर्मनी, फ्रांस से चालीस बनाऊं क्या अच्छा वाला। सर ये रिसीव करने वाला है कितना, चालीस। और जर्मनी रिसीव करने वाला इटली से सौ, जर्मनी और इटली है कितना, सौ। इसको तो मिल ही रहा जर्मनी। फ्रांस को से जर्मनी चालीस और सौ। सर यूके रिसीव करने वाला फ्रांस से, ये फ्रांस हाँ चालीस। और यूके जर्मनी से भी रिसीव करने वाला है, जर्मनी से, यूके फ्रांस से भी रिसीव करने वाला है, जर्मनी से भी रिसीव कर, और यूके इटली से भी रिसीव करने वाला है बीस, ठीक। और इटली कुछ रिसीव नहीं। अब देखो और कुछ हो सकता है सर, सुनो ना, हाँ हाँ ध्यान से, ध्यान से, ये इंपॉर्टेंट है। बाकी सब ठीक है, यहाँ देखो ध्यान से, फ्रांस से जर्मनी रिसीव करेगा, हाँ, और फिर जर्मनी इसको ट्रांसफर करेगा, हाँ। तो भैया एक काम करो ना सर, ये वाला जो दिख रहा है ना, ये चालीस वाला, इसको हटा दो। हम फ्रांस से बोलेंगे आप हमें चालीस देंगे, हम जर्मनी को च-, हम है जर्मनी, फ्रांस से हम चालीस लेंगे और चालीस फिर यूके को ट्रांसफर करेंगे। तो सुनो हमको मत दे, हमको जरूरत नहीं है, आप तो चालीस दे ही रहे हो ना, हमारा वाला भी चालीस उसी को दे देना। मतलब मैं ये कह रहा हूँ कि कौन सा एरो नहीं आएगा, किधर है, कुछ मिटाने का है क्या, ये वाला एरो नहीं आएगा, बोलो हाँ हाँ, और ये वाला भी एरो हटा दीजिए, हाँ। मतलब अब सीधा सीधा एरो क्यों नहीं, अब सीधा चालीस की जगह आप अस्सी ट्रांसफर कर देना, बात खत्म। चालीस आपका वाला और चालीस हमारा वाला भी। अब ट्रांजेक्शन में देखो कितना हो रहा है, एक अस्सी का ट्रांजेक्शन, एक बीस का और सौ का, तो टोटल मिलाकर सर ट्रांजेक्शन कितने का है? ट्रांजेक्शन सिर्फ दो सौ का बचा, इन थाउजेंड लिखा है, इन थाउजेंड मतलब इन थाउजेंड, जबकि पहले ट्रांजेक्शन कितने का हो रहा था, कितना सर हमने बचा लिया। अगर इन ट्रांजेक्शन पे चार्जेस लगता है ना तो पहले इस पे लगता, अब इसी पे लगेगा नेटिंग की वजह से। ठीक है भाई, हाँ सर देखिए माँगता है। Treasurer of US Parliament suggesting that by applying multilateral netting system, the company can save lot of transfer या exchange cost. The company's board agreed with treasurer proposal. ठीक है, ट्रेजरर अब क्या बताना है, अप्लाई करोगे मल्टीलैटरल नेटिंग, इससे पहले क्या बायलैटरल नेटिंग करना पड़ेगा? हाँ वही तो किया, पहले आपस में लेन देन खत्म किया। दूसरा, through multinational multilateral netting this transfer will reduce to, reduce to कितना हो गया, दो लाख डॉलर हो गया सिर्फ ट्रांजेक्शन का। The net payment या नेट रिसिप्ट फॉर फ्रांस, फ्रांस को क्या हो रहा है नेटिंग के बाद, किधर फ्रांस हमारा डायग्राम, फ्रांस सिर्फ अस्सी हजार देगा यूके, पेमेंट है अस्सी, नेट पेमेंट डॉलर अस्सी। आगे चलो, पूछ रहा नेट पेमेंट या नेट रिसिप्ट इटली के लिए क्या हाल चाल है, चलो इटली का देख लेते। इटली, इटली को टोटल मिल रहा है इधर जर्मनी से सौ और इधर से बीस, टोटल एक सौ बीस, एक लाख बीस हजार इटली है क्या नेट रिसिप्ट, मेरे हिसाब से net receipt dollar one lakh twenty. Last, suppose if the transfer charges है point zero one percent of the amount transfer, then applying multilateral netting technique there will be reduction in over cost. पहले पंद्रह सौ साठ रुपीज इन थाउजेंड का पॉइंट जीरो वन परसेंट लगता था, अब सिर्फ दो लाख का ट्रांसफर हो रहा, मतलब सर इनका difference into point zero one percent आपने सेविंग कर लिया। यस, कितना होता देख लेते, पंद्रह लाख साठ हजार माइनस दो lakh into point zero one percent, dollar one thirty six का सेविंग्स किया। ठीक है भाई, मेरा बस इतना सजेशन है क्योंकि आपके पास समय नहीं है। इधर उधर के MCQs मत देखिए, ICAI के MCQs मैंने दे रखे हैं, उसे कर लीजिए, वो सफिशिएंट। बाहर से करोगे कहाँ से आएगा, जो है वो करो, और बाकी सिलेबस कीजिए, सिलेबस ही आपके लिए इंपॉर्टेंट है। Thank you so much, bye bye.